अगर आप इस चैनल पर नए आये हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन लबाना मत भूला इस वीडियो में हम बात करेंगे 1986 की फ्रेंच फिल्म, Manon of the Spring के बारे में, जो उसी साल रिलीज हुई फिल्म जॉन दफलोरेट का दूसरा पार्ट है, हमने जॉन दफलोरेट इसी चैनल पर एक्स्प्लेन की है, और अगर आपने वो एक्स्प्लेनेशन वीडियो नहीं देखी है, तो इस वीडियो को देखने से पहले आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाकर वो वीडियो जॉन की मौत हो गई थी, और जॉन की बेटी मनौन को गलती से पता चल गया था कि उसके पिता की मौत का कारण सेजार और उसका भतीजा उगोलिन है, जॉन की जमीन और उस जमीन पर बहता जर्ना मिलने से उगोलिन के फूलों की खेती में कोई रुकावट नहीं आई, और वो बहुत सारे पैसे कमाने लगा, उस घर से कुछ दूर पहाडों पर बरनार्ड ओलिवियर नाम का एक लड़का कुछ ढून रहा था और तब उसे भेड बकरिया नजर आई, जहां वो कुछ वक्त के लिए आराम करने बैठा, पर वो ये नहीं जानता था कि वहां मौजू इटालियन्स के साथ ही रहना चाती है, और उन दोनों नहीं उसे भेड बकरिया पालना और शिकार करना सिखाया है, एक दिन पहाडों पर शिकार करते हुए, उगोलिन ने मनोन को नहाते हुए देख लिया, और तब से वो उसी के बारे में सोचने लगा, सेजार ने खुद क मनोन का पीछा करने लगा और उसे खुश करने के लिए शिकार में उसकी मदद करने लगा, एक तरफ जहां उगोलिन मनोन की और अट्राक्ट हो रहा था, तो दूसरी तरफ मनोन बरनार्ड की तरफ हो रही थी, जो उस गाओ में नया आया था और एक पढ़ा लिखा लड़क किया और वो समझ गया कि उगोलिन प्यार में पढ़ चुका है, उगोलिन का प्यार अब्सेशन में बदलने लगा था और वो मनोन की चीज़े अपने पास रखकर अकेले में पागलों की तरह बरताव करने लगा था, सेजार उसके इस पागलपन को देखकर उस लड़की की वहाँ से भाग गया, उगोलिन अपनी जिद पर अडा रहा और उसने सेजार के सवालों के जवाब देने से इंकार कर दिया, उसने सेजार से कहा कि वो उस लड़की से शादी करना चाहता है, पर उगोलिन बदसूरत है, इसलिए वो लड़की उससे शादी नहीं करेगी, कहना था कि मनोन को देखकर उसे एक औरत याद आई, जिसे उगोलिन जानता नहीं, पर उसने उस औरत का नाम उगोलिन को नहीं बताया, कुछ दिनों बाद मनोन के लिए खरगोश रखते हुए, उगोलिन ने देखा कि बरनार्ड मनोन से बाते करने उसके पास आया है, और मनोन को बताया कि वो गाओ के स्कूल में पढ़ाने का काम करता है, उसने तौफे में मनोन को अपना चाकू दिया, और बदले में मनोन ने उसे वो खरगोश दे दिया, जो उगोलिन की तरफ से उसी के लिए तौफा था, अगले दिन उगोलिन ने मनोन से बात करने का फैसला किया पर मनोन को उसका चेहरा देखकर अपने पिता की मौत याद आई और वो नफरत याद आई जो उसने सालों से अपने दिल में पाल रखी है वो उगोलिन से दूर भागने लगी और मनोन का पीछा करते करते उगोलिन ने उससे कह दिया कि वो उससे शादी करना चाहता है उ मनोन के घर के पास दो गाव वाले शिकार करने आये थे और उनकी बाते सुनते हुए उसे पता चला कि गाव का हर एक इंसान जानता था कि यौन के घर पर एक जर्ना है पर किसी ने ये सच उसे नहीं बताया क्योंकि यौन उस गाव का इंसान नहीं था और इसलिए उसकी मौत क जिम्मेदार गाओ का हर एक इनसान है। मनोन ये सत सुनकर अपने आपको संभाल नहीं पाई और रोते हुए वो अपना पुराना घर देखने चली गई जहाँ उसे उगोलिन दिखाई दिया। मनोन बदला लेने के लिए उगोलिन के खेती कर रहा है और मनोन ने अपना बदला लेने के लिए उस जहरने को मिट्टी से दबा दिया। जब उगोलिन को ये पता चला कि उसके जहरने से पानी आना बंद हो चुका है तो वो परेशान हो गया और सेजार से कहने लगा कि उसके सारे फूल सूख जाएंगे इतना ही नहीं गाव में आ रहा पानी भी मनोन ने बंद कर दिया था और अब पूरा गाव इस बात से परिशान हो गया कि उन्हें पानी नहीं मिलेगा वो सारे लोग पानी के बहाव को फिर से शुरू करने की कोशिशे करते रहे पर उनसे कुछ नहीं हो पाया अब मनोन ने अपना बदला लेना शुरू कर दिया था और जिस तरह जौन को दिन रात पहाडों को पार कर पानी लाना पड़ रहा था उगोलन को भी बिलकुल वैसा ही करना पड़ रहा था गाव में सूखा पड़ने लगा और हर इनसान यही सोचने लगा कि जौन के साथ जो कुछ किया गया था ये सब कुछ उसी का नतीजा है और क्यूकि उन लोगों ने जौन को पानी देने में मदद नहीं की इसलिए भगवान ने उनसे उनका पानी चीन लिया है अपनी परिशानियों का हल निकालने के लिए गाव वालों ने एक एंजीनियर को बुलाया उस एंजीनियर ने उन्हें कुछ ऐसी बाते कही जो उनमें से किसी को समझ तक नहीं आई पर फिर उसने कहा कि वो मैप में देखकर क्योंकि उन रास्तों को अपना कर पानी वापस लाने में दो सालों से ज्यादा वक्त लग सकता है और गाव वालों के बरताव से परिशान होकर वो एंजीनियर वहाँ से भाग गया और गाव वालों को उनके हाल पर छोड़ दिया गाव के लोग पानी की मांग करने लगे और उनके मेर ने कहा कि हर रोज एक ट्रक बुलवाया जाएगा पर उन्हें खचर लेकर पानी लेने आना होगा और ये बाते सुनकर उस गाव का पोचर अपना आपा खो बैठा और उन सब को चोर कहकर उन्हें मारने की कोशिश करने लगा पानी की परिशानियों की वज़य से गाव के लोग भगवान के आगे भीक मांगने लगे और चर्च जाने लगे उस चर्च के पादरी ने तब कहा कि भगवान भी देख रहे है कि जो लोग आज तक चर्च की तरफ देखते भी नहीं थे आज अपने पानी के लालच के लिए भगवान के आगे हाथ फैला रहे है मनोन भी उस चर्च में आ गए और ठीक उसी वक पादरी पाप और प्राइश्चित की बाते करने लगा और वो बाते सीधे सेजार और उगोलिन को लगी बर्नार्ड ने अपने जन दिन के पाटी में कहा कि उसे लगता है कि पादरी पापों की बात इसलिए कर रहा था क्योंकि वो किसी के गुना के बारे में जानते है और वो यही बात चर्च में मौजूद लोगों में से किसी एक को बोल रहे थे पर सेजार ने बर्नार्ड की ये बात अनसुनी कर दी कुछ वक्द बाद मनोन ने सब के सामने कह दिया कि वो पादरी जिनकी बाते कर रहा था वो सेजार और उगोलिन है जिन्होंने उसके पिता का ज़रना चुराया है और उसके पिता को मारा है सेजार बिना किसी शर्म के मनोन को जूटा ठहराता गया पर उगोलिन कुछ नहीं कह पाया सेजार मनोन को जूटा ठहरा कर वहाँ से जाने ही वाला था कि तभी वहाँ वो पोचर आ गया जिसने सालों पहले उन दोनों को ज़रने को चुपाते हुए देख लिया था उसने सारी सच्चाई सब को बता दी और फिर उगोलिन डर के मारे मनों से कहने लगा कि वो अपना सब कुछ उसे दे देगा अगर वो उससे शादी कर ले वो पागलों की तरह कहने लगा कि वो उससे प्यार करता है और कुछ देर बार डरते डरते वो वहाँ से भाग गया और सेजार भी उसके पीछे चला गया गाव वालों ने कहा कि वो सब जानते थे कि मनोन फ्लोरेट की पोती है और हमेशा से ये सोच रहे थे कि जौन कोई अंजान शहरी है और ये सच जान कर उन सब को पच्चतावा होने लगा कुछ वक्त बाद सेजार ने एक बच्चे से कहकर गाव वालो को जौन के घर बुलाया वो सारे लोग समझ नहीं पाए कि सेजार आखिर चाहता क्या है पर जब वो लोग वहाँ पहुचे तो उन्हें पता चला कि उगोलन ने आत्माहत्या कर ली है सेजार ने गाव वालों से कहा कि सब को ये बताया जाए कि उगोलन की मौत पेड से गिरने से हुई है और जो कौफिन उसने अपने लिए बनवाया था वो अब उगोलन के लिए इस्तिमाल किया जाए उगोलन ने अपने पीछे एक नोट छोड़ा था जिसे पढ़कर सेजार समझ गया कि वो मनोन से बेहत प्यार करता था और इसलिए पच्टावे में उसने अपनी जान दे दी है और उगोलन की मौत के बार सेजार ने अपना आखरी वारिस उसी इनसान की वज़े से खो दिया जिसके जिन्दगी उसने बर्बाद करती थी बर्नाड ने मनोन को समझाया कि उसे उगोलन के फ्यूनेरल पर जाना चाहिए और उसे माफ कर देना चाहिए इस तरह गाव वालों को उनका पानी भी मिल जाएगा क्योंकि अगर मनोन ने उन्हें माफ कर दिया तो भगवान भी उन्हें माफ कर देंगे मनोन जानती थी कि अगर उसके पिता जिंदा होते तो वो ये चाहते कि गाव वालों को उनका पानी फिर से मिल जाए और इसलिए बरनाड को सारा सच बताकर उसने पानी का वो जहरना फिर से खोल दिया और उस दिन मनोन और बरनाड को एक दूसरे से प्यार हो गया गाव वालों को फिर से उनका पानी भी मिल गया जिसे वो लोग चमतकार समझ रहे थे कुछ दिनों बाद मनोन और बर्नार्ड की शादी हो गई और एक तरफ जहा सारा गाव आज मनोन के साथ था तो दूसरी तरफ सेजार हमेशा के लिए अकेला हो गया था ना तो कोई उससे बात कर रहा था और ना ही कोई उगोलिंग की कबर पर जाता था सेजार की सिर्फ एक ही दोस्त थी जिसका नाम डेलफीन था और कई सालों बार डेलफीन शहर से लोट कर आई थी डालफीन ने सेजार से कहा कि उसने सालों पहले आई एक चिठी का जवाब ना देकर एक बहुत ही बड़ा पाप किया था जिसकी सजा शायद आज वो भुगत रहा है सेजार ने कहा कि उसे किसी से कोई चिठी मिली ही नहीं थी क्योंकि वो कई सालों तक आफरिका में मिलिटरी सर्विस के लिए गया था डालफीन ने बताया कि वो चिठी फ्लोरेट ने भेजी थी जिससे उस वक्त सेजार प्यार किया करता था सेजार और फ्लोरेट उस वक्त एक साथ थे और जब मिलिटरी सर्विस से वो घर वापस आया था तो उसे पता चला कि फ्लोरेट किसी और के साथ गाव छोड़ कर भाग गई है इसलिए सेजार ने कभी किसी से शादी नहीं की और हमेशा फ्लोरेट से नफरत करता रहा पर डालफीन ने उसे बताया कि सच ये था कि फ्लोरेट ने आफरिका में सेजार के लिए एक चिट्टी भेजी थी जिसमें उसने बताया था कि वो सेजार के बच्चे की माँ बनने वाली है जब उसे अपनी चिठी का सेजार से कोई जवाब नहीं मिला तो वो तूट गई और उसने अबॉर्शन कराने की कोशिश की। जब वो ऐसा करने में नाकाम्याब रही तो उसने गाव छोड़ दिया और एक आदमी से शादी कर ली जिसके बाद जॉन के रूप में एक हंच बैक का जन्म हुआ जिस जॉन को सेजार ने बरबादी की ओर धकेल कर मार दिया वो दरसल सेजार का ही बेटा था और वही वारस थ जिसका सेजार को हमेशा से इंतजार था सेजार ने कभी नहीं सोचा था कि उसके पापो की उसे ऐसी सजा मिलेगी और आज अपनी असली वारिस Μनोन के सामने होने के बावजूद वो उससे नजरे मिलाने की हम्मत नहीं रखपा रहा वो हर रोस मनोन के घर के बाहर इस करने का फैसला किया और मरने से पहले उसने मनोन के लिए एक चिठी छोड़ी जिसमें उसने बताया कि जौन सेजार का ही बेटा था वो बेटा जिसे उसने कभी ठीक से देखा ही नहीं और ना ही उसकी कभी आवाज सुनी इसी पच्चतावे के साथ सेजार की नीन में ही मौत हो सारा सच उस चिठी में लिखने के साथ साथ उसने ये भी लिखा कि अपनी सारी जायदाद वो मनोन के नाम कर रहा है क्योंकि मनोन ही उसकी असली वारिस है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेर और कॉमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना